Hello everyone, welcome to special study. आज की स्पेशल वीडियो में पिछड़ा वर्ग मतलब कि ओबीसी से बनने वाले जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं जो कि अभी तक पूछे जा चुके हैं, और ये पॉलिटी का इम्पोर्टेंट चैप्टर रहने वाला है क्योंकि इससे एक या दो क्वेश्चन ज़रूर आपके एग्जाम में बनेंगे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर वन है, संविधान में किन वर्गों के संबंध में विशेष प्रावधान किया गया है? तो किन वर्गों के संबंध में विशेष प्रावधान है दोस्तों? अल्पसंख्यक एवं पिछड़ा वर्ग के संबंध में भी है, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के संबंध में भी है, आंग्ल भारतीय समुदाय के संबंध में भी है। तो याद रखिएगा उपयुक्त सभी इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर टू है हमारा, भारतीय संविधान में किस भाग में अल्पसंख्यकों के लिए विशेष प्रावधान किया गया है? तो किसमें विशेष प्रावधान है? भाग तीन इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति अनुसूचित जाति या जनजाति का सदस्य है, इसका निर्धारण करने का अधिकार किसको है? तो इसका जो निर्धारण करने का अधिकार है दोस्तों राष्ट्रपति को है। ये भी पूछा गया क्वेश्चन है तो याद रखिएगा। बढ़ते हैं आगे। क्वेश्चन नंबर फोर है हमारा, भारतीय संविधान के किस आर्टिकल के तहत अनुसूचित जाति और जनजाति के सदस्यों को लोकसभा में आरक्षण प्रदान किया गया है? तो किस आर्टिकल के तहत प्रदान किया है? आर्टिकल 324 इसका सही आंसर हो जाएगा, अनुच्छेद 324। क्वेश्चन नंबर फाइव है, भारतीय संविधान के किस आर्टिकल के तहत अनुसूचित जाति एवं जनजाति के सदस्यों के लिए विधानसभाओं में सीटें आरक्षित प्रदान की गई है? तो किस आर्टिकल के तहत है? 332 इसका सही आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं आगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारा, वर्तमान समय में लोकसभा की 543 सीटों में से कितनी सीटें अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित है? तो कितनी सीटें आरक्षित है दोस्तों? 84 इसका सही आंसर होगा, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन बोल रहा है, वर्तमान समय में लोकसभा की 543 सीटों में से कितनी सीटें अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित है? तो कितनी सीटें आरक्षित है? 47 इसका सही आंसर होगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और फिर इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। और आपको मैं बता दूं कि मैंने Indian Geography को कंप्लीट टॉपिक वाइज एमसीक्यू के रूप में कवर किया है और पॉलिटी के भी कई सारे टॉपिक्स मैंने ऑलरेडी कवर करवा चुका हूं। अगर उन वीडियोस को आप देखना चाहते हो तो प्लीज़ ऊपर दिए गए आई लिंक पर जाकर उन वीडियोस को ज़रूर वॉच कीजिएगा, काफ़ी हेल्पफुल रहने वाले हैं आपके लिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है हमारा, राज्य विधानसभाओं के कुल 4132 स्थानों में से कितने स्थान अनुसूचित जातियों एवं अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षित है?
तो कितने स्थान आरक्षित है दोस्तों? एक हज़ार एक सौ नौ इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। बढ़ते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर नाइन है, लोकसभा के निर्वाचन क्षेत्रों में अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के प्रतिनिधियों के लिए सुरक्षित निर्वाचन क्षेत्र की भी व्यवस्था है। ऐसे निर्वाचन क्षेत्रों की संख्या कितनी है? तो कितनी है? एक सौ इकतीस। आगे बढ़ते हैं, लोकसभा में सुरक्षित निर्वाचन क्षेत्र किससे संबंधित नहीं है? तो ये संबंधित कितने, किससे नहीं है? पिछड़ा वर्ग से, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इलेवन है हमारा, लोकसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय का प्रतिनिधित्व नहीं होने पर संविधान के किस आर्टिकल के तहत राष्ट्रपति उस समुदाय के दो व्यक्तियों को सदस्यता के लिए नामित कर सकता है? तो आर्टिकल थ्री थ्री वन के तहत करता है, अनुच्छेद तीन सौ इकतीस इसका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, राज्य विधानसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय का प्रतिनिधित्व नहीं होने पर संबंधित राज्य का राज्यपाल संविधान के किस अनुच्छेद के तहत एक व्यक्ति को सदस्यता के लिए नामित कर सकता है? तो अनुच्छेद 333 इसका सही आंसर होगा, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं, संविधान के किस संशोधन द्वारा अनुच्छेद 338 में संशोधन कर करके अनुसूचित जाति और जनजाति आयोग के गठन के संबंध में विशेष प्रावधान किया गया है? तो किस संविधान संशोधन के द्वारा? पैंसठवें संविधान संशोधन इसका सही आंसर होगा, ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ते हैं, संविधान के किस संशोधन द्वारा अनुसूचित जनजातियों के लिए एक पृथक राष्ट्रीय आयोग गठन करने का प्रावधान है? तो किस संविधान संशोधन द्वारा? 89 इसका सही आंसर होगा, ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ते हैं, 15 नंबर क्वेश्चन है, मूल संविधान में संसद एवं विधानमंडल में अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के आरक्षण के लिए निर्धारित 10 वर्षों को बढ़ाकर अब कितने वर्षों के लिए विस्तारित किया गया है? तो कितने वर्षों तक विस्तारित कर दिया गया है दोस्तों? 70 वर्ष इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 16, संविधान में अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति को क्या परिभाषित किया गया है? तो क्या परिभाषित किया गया है संविधान के? क्वेश्चन बोल रहा है दोस्तों, सॉरी, संविधान में अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति को क्या परिभाषित किया गया है? तो इसका आंसर होगा नहीं किया गया है, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट होगा। सत्रह नंबर क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, प्रत्येक राज्य में अनुसूचित जाति और जन अनुसूचित जनजातियों की सूची कौन तैयार करता है? तो ये सूची तैयार करते हैं प्रत्येक राज्य के राज्यपाल की सलाह पर राष्ट्रपति। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। बढ़ते हैं आगे, एट्टीन नंबर क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, राष्ट्रपति लोकसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय के कितने व्यक्तियों को प्रतिनिधित्व न होने की स्थिति में मनोनीत कर सकता है?
तो कितने व्यक्तियों को मनोनीत कर सकता है? दो व्यक्तियों को। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपकी एग्जाम के लिए और ये काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया दोस्तों। नाइनटीन नंबर क्वेश्चन की बात करें, राज्यपाल विधानसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय के कितने व्यक्तियों को प्रतिनिधित्व न होने की दशा में मनोनीत करता है? तो इसका आंसर हो जाएगा एक, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट होगा। बढ़ते हैं आगे, ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन की बात करें, भारतीय संविधान में अल्पसंख्यकों को मान्यता किस आधार पर दी गई है? तो किस आधार पर दी गई है? कुल जनसंख्या के साथ उस वर्ग की जनसंख्या का अनुपात से, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट हो जाएगा। ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन की बात करें, पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन कौन करता है? तो पिछड़ा वर्ग आयोग का जो गठन करता है वो करता है दोस्तों राष्ट्रपति। पूछा गया क्वेश्चन है, आईएमपी लगा लीजिएगा इसको। ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, अब तक कितने पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन किया जा चुका है? तो अब तक कितने पिछड़ा वर्ग आयोग के गठन किए जा चुके हैं? तो दो इसका सही आंसर होगा। ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन है, प्रथम पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन कब किया गया था? तो प्रथम बार कब किया गया था? 1953 ईस्वी में। तो ऑप्शन नंबर सी याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन है, प्रथम पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो प्रथम पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष थे काका कालेलकर, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, ट्वेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन है, द्वितीय पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन 20 सितंबर 1978 को किसकी अध्यक्षता में किया गया था, जिसकी सिफारिश जिसकी सिफारिशों को कुछ परिवर्तन के साथ लागू किया गया? तो किसकी सिफारिश पर किया गया था? वीपी मंडल की सिफारिश पर। ट्वेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन है, मंडल आयोग का संबंध था? तो जो मंडल आयोग का संबंध था पिछड़ी जातियों से, ठीक है, ओबीसी से संबंधित था मंडल आयोग। आगे बढ़ते हैं, ट्वेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन है, मंडल आयोग निम्नलिखित में से किस विषय की जांच के लिए स्थापित किया गया था? तो किस विषय की जांच के लिए स्थापित किया गया था? पिछड़े समुदाय के लिए। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट हो जाएगा। ट्वेंटी एट नंबर क्वेश्चन है, मंडल कमीशन ने पिछड़े वर्ग के लिए कितना प्रतिशत आरक्षण दिया? तो कितना प्रतिशत आरक्षण दिया था? Twenty seven percent. Twenty nine number question है, पिछड़ा वर्ग आयोग की स्थापना कब हुई थी? तो पिछड़ा वर्ग आयोग की स्थापना दोस्तों हुई थी 1993 में, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है थर्टी नंबर क्वेश्चन और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन, क्रीमी लेयर संकल्प संकल्पना से तात्पर्य है। तो क्रीमी लेयर का तात्पर्य है आर्थिक स्तर के आधार पर वर्गीकरण, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट हो जाएगा। दोस्तों उम्मीद है कि सभी क्वेश्चन आपको अच्छे लगे होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, लाइक करके हमें मोटिवेट ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा, ठीक है। और आप कंटिन्यू रहेंगे, रेगुलर रहेंगे तो यकीन मानो आपका जीके काफ़ी अच्छा लेवल का हो जाएगा, क्योंकि मैं मैं हर टॉपिक को एमसीक्यू के रूप में कवर करवा रहा हूँ, ठीक है, जो कि आपकी एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। एक प्रैक्टिस सेट के रूप में आपको ज़रूर वीडियोज़ को देखना चाहिए और आपको ज़रूर रेगुलर रहना चाहिए। तो चलिए, उम्मीद है कि आप ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करोगे। तो चलिए इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, ऑल द बेस्ट.